Hello and welcome to online Adda for study municipal for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपीपीएससी के माध्यम से 6970 पदों पर नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। साथ ही अगर बात की जाए, CM YOGI ने नई शिक्षक भर्ती के संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। इसके अलावा 70,000 पदों पर नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन, इसके साथ साथ LT Grade शिक्षक भर्ती, इसके अलावा प्रवक्ता शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर। साथ ही हम बात करेंगे बीपीएससी की वेटिंग लिस्ट के बारे में भी। एक एक करके सारी अपडेट हम कवर करें, उससे पहले आप लोग वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको सही सटीक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। बात की जाएगी यूपीपीएससी के माध्यम से 6970 पदों पर नई शिक्षक भर्ती विज्ञापन के बारे में, क्योंकि आप जानते हैं काफ़ी लंबे समय से इस भर्ती के विज्ञापन का इंतजार किया जा रहा है और ऐसे में अगर बात यूपीपीएससी की की जा रही है तो निश्चित तौर पे LT Grade, इसके अलावा जीआईसी प्रवक्ता भी आप सभी की इसी के अंदर आ जाती हैं और इसके बारे में जानकारी आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगी। अगर बात की जाए विभागों को प्रस्ताव लोक सेवा आयोग को भेजने का जो निर्देश है वो दे दिया गया है। योग्यता विवाद में फंसे 6970 पदों पर भर्ती जल्द, यानी कि इसका जो विज्ञापन है वो आपको जल्द देखने के लिए मिलेगा। नीचे लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग योग्यता विवाद में फंसे हुए 6970 पदों पर भर्ती की प्रक्रिया जल्द शुरू करने जा रहा है। कार्मिक विभाग ने विभाग अध्यक्ष को ऐसे प्रस्ताव में संशोधित करते हुए आयोग को भेजने का निर्देश दे दिया है। अगर बात की जाए प्रदेश में समूह ग, इसके अलावा समूह घ के पदों पर भर्ती का अधिकार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास है और समूह क और ख के बारे में अगर बात की जाए तो इसका जो अधिकार है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है। स्नातक की समकक्षता को लेकर स्थिति साफ होने पर लोक सेवा आयोग ने 6970 पदों पर भर्ती से मिले संबंधित प्रस्तावों को संबंधित विभाग को वापस कर दिया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता के अंदर पिछले दिनों भर्ती आयोग, इसके अलावा बोर्ड के अध्यक्षों और बैठकों की थी। ऐसे में इसमें भर्ती प्रक्रिया को तेजी से लाने की कहने की जो बात है वो की गई थी और ऐसे में यहाँ पर निर्देश दिए गए थे आयोग और बोर्डों को, जिससे कि उनके यहाँ जितने भी पद खाली पड़े हुए हैं उनके विज्ञापन निकाले जाएं। ऐसे में नीचे लिखा भी हुआ है कि आवेदन लेना शुरू कर दिया जाए। बैठक में ही समकक्षता का मामला भी उठाया गया था। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने बताया कि अगर स्थिति स्पष्ट हो जाती है तो ऐसे में कुल इक्यावन जो प्रस्ताव हैं वो वापस किए गए हैं, जिनमें लगभग 6970 पदों पर भर्ती करनी है। कार्मिक विभाग ने स्नातक की तो तय कर दी है, लेकिन विभाग अध्यक्षों के निर्देश दिया है कि ऐसे जितने भी प्रस्ताव वापस मिले हैं उन्हें संशोधित करते हुए लोक सेवा आयोग को भेज दिया जाए। शासन के अधिकारी ने शासन के जो अधिकारी हैं उनके मुताबिक अधिकतर विभागों में लोक सेवा आयोग की भर्ती संबंधित प्रस्ताव भेजने का जो कहीं ना कहीं शुरुआत है वो कर दी कर दी गई है। माना जा रहा है कि इन रिक्तियों को भरने के लिए विज्ञापन निकालने का सिलसिला भी जल्द शुरू हो जाएगा। तो ऐसे में बड़ी और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि आप सभी के लिए यूपीपीएससी के माध्यम से 6,970 पदों पर भर्ती के आप सभी को विज्ञापन देखने के लिए मिलेंगे और इसमें समकक्ष योग्यता की बात की जा रही है तो सबसे बड़ी जो आपको भर्ती देखने के लिए मिलेगी यूपीपीएससी के माध्यम से वो होगी आपकी LT Grade शिक्षक भर्ती। उसके बाद में आपकी देखने के लिए मिलती है जीआईसी प्रवक्ता की शिक्षक भर्ती। राजकीय विद्यालयों के अंदर इन दोनों भर्तियों के विज्ञापन जारी करने हैं और इसी को लेकर समकक्ष जो योग्यता का विवाद था वो खत्म हो गया है और ऐसे में इसके बारे में CM YOGI के माध्यम से भी आदेश दिए गए हैं। जैसा कि आप सभी ने यहाँ पे देखा होगा कि अगर बात की जाए मुख्यमंत्री योगी की अध्यक्षता के अंदर उन्होंने पिछले दिनों भर्ती आयोग और बोर्ड अध्यक्ष को बैठक हुई थी और इसमें भर्ती प्रक्रिया को तेजी से शुरू करने के निर्देश दिए थे। तो ऐसे में आप लोग अब तैयार हो जाइए। यूपीपीएससी के माध्यम से जो समकक्ष योग्यता विवाद के चलते काफ़ी लंबे समय से भर्तियां लटकी हुई थी, खास तौर पर अगर बात की जाए आपकी LT Grade शिक्षक भर्ती को लेकर, जिसके अधियाचन लगभग 6000 पदों पर आपको देखने के लिए मिलते हैं और इसी तरीके से जीआईसी प्रवक्ता के बारे में जिसके अंदर भी बड़ी संख्या में पद खाली हैं। हालांकि इन दोनों के पदों को जोड़ा जाए तो लगभग 10,000 से ज़्यादा जो टीचर्स के पद हैं वो खाली पड़े हुए हैं। और ऐसे में आप जानते हैं कि विज्ञापन पूरे पदों पर आएगा कि नहीं, ये डिपेंड करेगा यूपीपीएससी को मिलने वाले अधियाचन के बारे में। जैसा कि यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलता है कि ई अधियाचन पोर्टल से कुल जो प्रस्ताव मिले हैं पच्चीस हैं। ई अधियाचन पोर्टल के कुल स्वीकृत जो प्रस्ताव है वो नौ हैं। सुधार के लिए जो प्रस्ताव भेजे गए हैं वो लगभग सिक्सटीन है। तो ऐसे में जैसे ही शासन के माध्यम से इनको लेकर रिप्लाई किया जाता है तो यूपीपीएससी के माध्यम से लगभग सात हज़ार से अधिक पदों पर विज्ञापन जारी होगा, जिसमें लगभग साढ़े छः हज़ार जो पद होंगे वो यहाँ पर सीधे तौर पर LT Grade शिक्षक भर्ती के ही होंगे। तो फिलहाल आप लोग अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए और आदेश तो जारी कर दिया है, काम कब तक करेंगे ये देखना दिलचस्प है। इसी के साथ अगर बात कर ली जाए सत्तर हज़ार नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जिसको लेकर भी अनाउंसमेंट यहाँ से कर दी गई है।
तो जैसा कि आप सभी को यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा, अगर बात की जाए सूबे यानी कि राज्य की बात की जा रही है, राज्य में सत्तर हज़ार रिक्त पदों पर भर्ती के लिए जो शिक्षक भर्ती का विज्ञापन है वो जल्द जारी होगा, जिसके बारे में जानकारी आज के अलग अलग समाचार पत्रों के माध्यम से भी दी गई है। राज्य में शिक्षकों के करीब सत्तर हज़ार पदों पर बहाली आपको जल्द देखने के लिए मिलेगी। शिक्षा विभाग ने शिक्षक भर्ती के अगले चरण में इन सत्तर हज़ार पदों पर नियुक्ति के लिए सामान्य प्रशासन विभाग को बुधवार को अधियाचन भेज दी है। सामान्य प्रशासन विभाग के माध्यम से अधियाचन बिहार लोक सेवा आयोग को भेजी जाएगी। मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक के विद्यालयों में टीचर्स की नियुक्ति इस चरण में होनी है। इनमें माध्यमिक, उच्च माध्यमिक टीचर्स के सैंतीस हज़ार सात सौ दस और वहीं माध्यमिक जो मध्य विद्यालय होते हैं उनकी बात की जाए, जिसको सिक्स टू एट के नाम से आप जानते हैं, ठीक है ना, उनको मध्य माध्यमिक के नाम से बोलते हैं बिहार के अंदर, लेकिन आप आसान भाषा में उसको सिक्स टू एट भी कह सकते हैं। तो इसको लेकर उनका क्या कहना है, इसके बारे में उन्होंने जानकारी दी है कि इसमें इकतीस हज़ार नौ सौ बयासी पदों पर आपको भर्तियां देखने के लिए मिलेंगी। कुल ये भर्तियों के अधियाचन पहले से मिल चुके हैं, लेकिन अभी इसमें संशोधन होना बाकी है, क्योंकि अभी जो हाल ही में माध्यमिक उच्च माध्यमिक की भर्ती निकाली गई थी उसमें भी लगभग 40 से पैंतालीस हज़ार और इससे भी ज़्यादा पद खाली रह गए हैं। तो उन पदों को जोड़कर भी इस भर्ती में विज्ञापन निकाला जाएगा। तो निश्चित तौर पर अभी जो आपके सामने सत्तर हज़ार पद लिखे हुए हैं ये बढ़कर लगभग लगभग एक लाख के आसपास चले जाएंगे। फिलहाल मुद्दे की बात यह है कि सत्तर हज़ार पदों के लिए जो अधियाचन है वो यहाँ से भेज दिया गया है। अब इसके बाद भेजा जाएगा बीपीएससी को, फिर इसका विज्ञापन निकाला जाएगा। लेकिन अगर बात कर ली जाए बीपीएससी के माध्यम से वेटिंग लिस्ट के बारे में, तो लिखा हुआ है कि बिहार शिक्षक भर्ती परीक्षा में हाल ही में जारी किए गए रिजल्ट के संबंध में बीपीएस, बीपीएससी अध्यक्ष अतुल प्रसाद ने बताया है कि बुधवार को बड़ा बयान दिया। सोशल मीडिया पे एक पोस्ट शेयर करते हुए उन्होंने जानकारी दी कि रिक्तियों को भरने के लिए एक या अधिक पूरक परिणाम यानी कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट जारी होंगे। उन्होंने कहा कि बीपीएससी शिक्षक भर्ती का परिणाम में कोई स्तर, कई स्तरों पर जांच जारी है, जिससे कि उम्मीदवारों को बाहर किया जा सके जो भी आयोग हैं। इसलिए सभी घोषित परिणाम सशर्त जांच परख के बाद ही जो रिक्तियां आएंगी उन्हें एक या अधिक पूरक परिणामों के माध्यम से भरा जाएगा। यानी कि आयोग ने निश्चित तौर पर साफ कर दिया है कि जो भी रिक्त पद खाली रहेंगे उन्हें फिर से सप्लीमेंट्री रिजल्ट निकालते हुए यहाँ से भरा जाएगा, यानी कि जो आपकी वेटिंग लिस्ट होगी वो भी आपको देखने के लिए मिलेगी। तो फिलहाल ये हो जाती है आज की तमाम बेहतरीन अपडेट। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata, bye bye, thank you, thank you for watching this video.